गदर से भी बड़ी सुपरहिट Sunny Deol देते अगर उनके हाथ से ये प्रोजेक्ट ना जाता। मैं बात कर रही हूं उस फिल्म की जिसका टीजर आज रिलीज हुआ। Akshay kumar को एज अ लीडिंग रोल में हमने देखा पृथ्वीराज के टीजर में। कम ही लोग जानते हैं कि ये जो फिल्म है पृथ्वीराज, ये Sunny Deol का ड्रीम प्रोजेक्ट था और इसकी प्लानिंग Sunny Deol कुछ 5-10 साल से नहीं बल्कि ईयर 91 से कर रहे थे। जी हाँ, रिपोर्ट्स की माने तो Sunny Deol 91 से इस प्रोजेक्ट को बनाना चाह रहे थे। राजकुमार संतोषी, जिनसे तब उनकी गहरी दोस्ती थी और उनके साथ कुछ अच्छी फिल्में Sunny Deol दे चुके थे, तब Sunny Deol पृथ्वीराज चौहान पर जो फिल्म है वो बनाना चाहते थे और खुद उसमें पृथ्वीराज का किरदार करना चाहते थे। लेकिन ये फिल्म एक हिस्टोरिकल ड्रामा, इसमें बजट बहुत लगने वाला था। यही कारण है कि उस टाइम पर इतना पैसा जुटाना मार्केट से आसान नहीं था। इसीलिए इस प्रोजेक्ट को Sunny Deol ने कुछ सालों तक के लिए टाल दिया। इसी बीच बॉबी देओल की बॉलीवुड में एंट्री हुई और फिर Sunny Deol और उनके पिता बॉबी देओल के करियर में लग गए। फिल्म दिल लगी बनाई जिससे करोड़ों का नुकसान हो गया। तो तब Sunny Deol की वो स्थिति नहीं थी कि वो इस फिल्म को प्रोड्यूस कर पाए, लेकिन अभी भी ये प्रोजेक्ट उनका ड्रीम प्रोजेक्ट था और वो इस प्रोजेक्ट में काम करना चाहते थे। ये कहानी जिस राइटर की है, यानी कि चंद्र प्रकाश द्विवेदी, जिन्होंने इस फिल्म को डायरेक्ट किया है, उनकी पहली चॉइस भी Sunny Deol थे। और एक टाइम पर जब Sunny Deol के पास इस फिल्म को पूरी तरीके से प्रोड्यूस करने का पैसा नहीं था, तब उन्होंने चंद्र प्रकाश द्विवेदी को ये तक कहा था कि मैं तुम्हारे इस प्रोजेक्ट में काम कर लूंगा, इसे को प्रोड्यूस भी करने को तैयार हूं। तब एक बार फिर से ये कहानी जो है बनती नजर आई। ये बात हो गई ईयर 2004 की, यानी कि 10 साल तो ऑलरेडी इस प्रोजेक्ट को संजोए हुए हो गए थे और अब फिर से प्लानिंग की जा रही थी। तभी चंद्रप्रकाश द्विवेदी, जो कि अपनी इस स्टोरी को लेकर बहुत ज्यादा डिटरमाइंड थे और कौन इसमें काम करेगा कौन नहीं, इसको लेकर भी वो क्लियर थे, तो उन्होंने इच्छा जताई कि Sunny Deol जहां लीड हीरो यानी कि पृथ्वीराज का किरदार निभाएंगे, वहीं हीरोइन जो है संयोगिता, वो तो ऐश्वर्या राय ही होनी चाहिए क्योंकि उनसे ज्यादा खूबसूरत उस टाइम इंडस्ट्री में कोई नहीं था। तो तब Sunny Deol की तरफ से ये फिल्म ऐश्वर्या राय को ऑफर की गई, लेकिन ऐश्वर्या राय ने इस फिल्म को करने से मना कर दिया। और ये बात तो खुद Sunny Deol ने भी अपने एक इंटरव्यू में कही कि मैंने कई बड़ी एक्ट्रेसेस को अपनी फिल्में ऑफर की, लेकिन इन एक्ट्रेसेस ने मेरी फिल्में रिजेक्ट कर दी, जिसमें एक नाम ऐश्वर्या राय का भी था। जब ऐश्वर्या राय को ये फिल्म Sunny ने ऑफर की थी, लेकिन ऐश्वर्या ने Sunny के साथ काम करने से मना कर दिया। और ऐश्वर्या ने जब मना किया और दूसरी बार जब ये प्रोजेक्ट डिले हो गया, तो कहीं ना कहीं Sunny Deol अपने दूसरे काम में लग गए और उन्होंने इस प्रोजेक्ट को एक बार फिर से बैक सीट पर ले लिया। इसी बीच Sunny Deol की अपने फिल्म आई और अपने फिल्म सुपरहिट हुई और तब Sunny Deol एक बार फिर से इस फिल्म को बनाना चाह रहे थे, लेकिन तब भी ये प्लानिंग प्लानिंग ही रह गई और ये फिल्म बन ही नहीं पाई। इसी बीच यशराज सीन में आया। काफी पावरफुल प्रोडक्शन हाउस है, इंडस्ट्री में गिने चुने ही प्रोडक्शन हाउसेस है जो इस तरह की फिल्मों को फाइनेंस कर सकते हैं। तो यशराज फिल्म्स तैयार हुए इस फिल्म को प्रोड्यूस करने के लिए, लेकिन उन्हें भी इस प्रोजेक्ट में पैसा लगाकर पैसा बनाना था। यही कारण है कि उन्होंने इस फिल्म में उस स्टार को लिया जो इंडस्ट्री में इस वक्त मोस्ट बैंकेबल स्टार के रूप में जाना जाता है। Akshay kumar के लिए कहा जाता है कि फिल्में फ्लॉप भी होती है तो जो फिल्म की लागत है वो निकल जाती है। यही कारण है कि Akshay kumar जो चाहे एक योद्धा के रूप में सूट ना हो, चाहे उनकी आवाज़ एक योद्धा जैसी नहीं हो, उसके बावजूद फिल्म में एक योद्धा के रूप में Akshay kumar को कास्ट किया गया। मानुषी छिल्लर मिस वर्ल्ड ही ली गई, ऐश्वर्या तो नहीं आई, लेकिन हाँ ऐश्वर्या की जगह मिस वर्ल्ड मानुषी छिल्लर आई और इस तरीके से ये फिल्म अब जाकर बनी है जिसका टीजर हमने देखा है। लेकिन हाँ, ये जो प्रोजेक्ट है ये बेबी प्रोजेक्ट था Sunny Deol का, जो सालों से Sunny Deol प्लान कर रहे थे इस फिल्म को बनाने का। आपको क्या लगता है इस टीजर को देखकर कि Sunny Deol इस फिल्म में होते तो सही होता, या Akshay kumar को लेकर सही डिसीजन लिया है, या फिर पृथ्वीराज के किरदार में और कोई होना चाहिए था? आपको क्या लगता है वो स्टार कौन होना चाहिए था? कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें।